नमस्कार, जय भीम, जय जोहार। मेरा नाम है पूजा, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. वैसे तो हमारे देश में इतने सारे मुद्दे हैं, सिर्फ बेरोजगारी और महंगाइयों को छोड़ दें तो इतने सारे मुद्दे हैं कि आप ढूंढते रह जाएंगे कि कौन सा मुद्दा उठाया जाए और कौन सा मुद्दा दबा दिया जाए। इसी तरीके से चालीसा, अजान, हिजाब, ये सब मुद्दे हैं, लाउड स्पीकर मुद्दा है, मगर आपको मैं आज ले चलूँगी ऐसी खबर की ओर जो कि एक तरफा मीडिया आपको नहीं दिखाएगा। पटना के सहरसा जिले के नवहट्टा ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले थाने का एक मामला सामने आया है। थाने के दरोगा द्वारा एक फरियादी महिला से मालिश कराने का वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में दरोगा शशि भूषण सिंह हैं। पटना के दरोगा शशि भूषण सिंह फोन पे बात करते हैं। जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं फोन पे, उससे तो यही जाहिर होता है कि वो फरियादी महिला की बात करते करते उसके एवज में उस महिला से मालिश करवाते हैं नंगे शरीर होकर, और पूरे बदन के कपड़े आप सामने देख सकते हैं उस वीडियो में वर्दी उतार कर टांगी हुई है और दरोगा जी खूब ठाट से बैठकर उस फरियादी महिला से मालिश करवा रहे हैं। थाना अध्यक्ष शशि भूषण सिंह ने महिला की मजबूरी का फायदा उठाते हुए नंगे बदन होकर उस महिला से अपने शरीर की मालिश करवाई है। ये कहाँ तक सही है, पहले तो आप ये सोच के बताइएगा कि एक थाना अध्यक्ष ही इस तरीके की वाहियात हरकत करते हुए पकड़ा गया है और उसकी वीडियो वायरल हो रही है। अब आपको मैं बताती हूँ, इस पुलिस ने वर्दी के साथ साथ अपनी लाज लिहाज लोक शर्म सब उतार कर रख दिया है। अब आपको मैं बताती हूँ कि इस पुलिस वाले का मात्र भर निलंबन किया गया है, वो भी मुद्दे से भटकाने के लिए निलंबन किया गया है खाली। और सबसे बड़ी बात, नीतीश कुमार इस विभाग के मुखिया पिछले 16 सालों से हैं और इस मामले में क्या कार्रवाई की जाती है, खाली निलंबन किया जाता है। पटना के बिहार से ये खबर जो आई है तो उससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए, बिहार में बहार बा नीतीश कुमार बा, यानी ये भी बीजेपी शासित राज्य है और यहाँ पर भी इस तरीके की घटना हो रही है और उसको रिमांड पर नहीं लिया जाता है। तो एक थाना अध्यक्ष ही इस तरीके की अश्लील हरकत करता है। अभी तो मैंने आपको ये पटना का वाक्य बताया है, अभी मैं आपको ले चलूंगी उत्तर प्रदेश के ललितपुर का वाक्य भी बताऊंगी आपको, जहां पर थाने के एसएचओ पर एक गैंग रेप पीड़िता लड़की ने रेप का केस लगाया है। जी हाँ, पहले उसके साथ गैंग रेप किया जाता है, चार लोग उसके साथ गैंग रेप करते हैं। तेरह साल, मात्र तेरह साल की एक लड़की है ये छोटी लड़की, और उसके साथ चार लोग गैंग रेप करते हैं। जब वो अपनी गुहार लगाने थाने पहुंचती है तो वहीं का एसएचओ उसके साथ रेप करता है। उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले का ये मामला है।
थाने के एसएचओ द्वारा ये हरकत की गई है। सोचिए, एक तरफ थाना अध्यक्ष होता है और एक तरफ एसएचओ होता है, वो भी उत्तर प्रदेश बुलडोजर बाबा की सरकार में इस तरीके का नंगा नाच किया जा रहा है। और वहीं बुलडोजर बाबा लगातार स्पीकर की बात करते हुए एक लाख स्पीकर उतरवा देते हैं, मगर जब महिलाओं की सुरक्षा की बात आती है तो कहीं ये मुद्दा दब जाता है या फिर उनको सुनाई नहीं पड़ता है या फिर उन महिलाओं की चीखें पुकारें उनकी कानों तक पहुंचती नहीं है। सोचिए किस तरीके की मानसिकता के लोग उसी ढांचे में बैठे हुए हैं, उसी सरकारी तंत्र को हाथ में लेकर बैठे हुए हैं। वही जुडिशरी है, वही थाना अध्यक्ष है, वही पुलिस वाले हैं और वही नेतागिरी हो रही है। वहीं बजरंग दल वाले भी अपने हाथ में कानून लिए घूमते हैं, मगर इस तरीके की कोई प्रक्रिया नहीं की जाती है। वहीं आप सोचिए, कोई मजबूर जब थाने में पहुंचे और एसएचओ के पास पहुंचे इस तरीके की गुहार लगाने और अपनी फरियाद लेकर, अगर थाने में ही महिला सुरक्षित नहीं होगी तो आप अंदाज़ा लगाइए जिस उत्तर प्रदेश की बात बुलडोज़र बाबा करते हैं, यानी कि मैं योगी जी की बात कर रही हूँ, योगी जी बात करते हैं और वादे करते हैं कि महिलाएं सुरक्षित हैं, तो ये किस जगह का वाक्य है, ये किस जगह की घटना है? अगर ये उत्तर प्रदेश की नहीं है तो क्या ये उत्तर प्रदेश देश से बाहर है? ये वही उत्तर प्रदेश है जो बीजेपी शासित राज्य है। अभी मैंने पटना का मामला बताया, अब दूसरा मामला उत्तर प्रदेश का ही है। तेरह साल की बच्ची जब गुहार लगाने आती है तो एसएचओ वहां का उसके साथ रेप करता है। सोचिए, जब महिलाओं के लिए थाने सुरक्षित नहीं होंगे तो वो अपनी फरियाद लेकर कहाँ जाएंगी, कहाँ पर अपनी कंप्लेन लिखवाएंगी जब थाने ही उनके लिए सुरक्षित नहीं है। जब लोकतंत्र ही भक्षी तंत्र बन जाए तो इस देश में महिलाओं की क्या हालत होगी, आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। बुलडोज़र बाबा के राज में उत्तर प्रदेश में लगातार बिना कोई शोरगुल के लाउड स्पीकर उतारे जा रहे हैं और योगी जी वादा करते हैं और बोलते हैं कि ये लगातार जो लाउड स्पीकर है बिना किसी शोरगुल के उतार दिए गए हैं और एक लाख से ज़्यादा लाउड स्पीकर उतार दिए गए हैं। वहीं अगर उत्तर प्रदेश में रेप केस की हम बात करें तो एक लाख से भी ज़्यादा आंकड़ा पार कर जाता है और महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं। उसमें योगी जी और बुलडोज़र बाबा ये सो जाते हैं, इनको उनकी आवाज़ें सुनाई नहीं देती हैं। जितनी तेज़ी से योगी जी लाउड स्पीकर उतार रहे हैं, क्या उतनी ही तेज़ी से इस तरीके के भक्षी तंत्र को जो हवा दे रहे हैं ये थाना अध्यक्ष और एसएचओ और सरकारी गुंडे? जिस तरीके से गरीबों के घरों पर बुलडोज़र चल रहे हैं, क्या उतनी ही तेज़ी से ये सरकारी गुंडों पर भी बुलडोज़र चलेगा योगी बाबा का? मेरा ये सीधा सीधा सवाल है योगी जी से।
और जिस तरीके से अब इस रेप केस को लेकर सियासत छिड़ी हुई है, क्या वाकई में उस मासूम को न्याय मिलेगा? क्या उन चार गुंडों को अरेस्ट, अभी अरेस्ट करने की जो है बात सामने आई है कि अरेस्ट किया जा रहा है और थाना अध्यक्ष जी फरार हैं। जी हाँ, एसएचओ जो है वो फरार है। सोचिए किस तरीके की कमज़ोर तंत्र के साथ इस सरकार को खड़ा हमने कर दिया है, मगर दावे और वादों के साथ ये फेल होती हुई नजर आ रही है। मगर क्या इस तरीके का जो बुलडोज़र ये दिल्ली में चला रहे हैं, सब जगह चला रहे हैं, ये बुलडोज़र क्या ऐसे सरकारी गुंडों पर चलेगा? और सरकार इसको संज्ञान में लेगी कि नहीं, या फिर इसी तरीके की सियासत होती रहेगी? आपकी इस खबर पे क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। जब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, नमस्कार।